नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में कौशल विश्वविद्यालय की होगी स्थापना। Jharkhand में कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए कौशल विद्या उद्यमिता डिजिटल एवं स्किल विश्वविद्यालय विधेयक 2022 गुरुवार को पारित किया गया। राज्य के युवाओं को कौशल युक्त करने के लिए राज्य सरकार और प्रज्ञा फाउंडेशन के सहयोग से इसका संचालन होगा। इसका मुख्यालय खूंटी में होगा। इस विश्वविद्यालय से फिलहाल आठ पॉलिटेक्निक संस्थानों को जोड़ा जाएगा। इस विश्वविद्यालय का मुख्य उद्देश्य कार्य का उद्यमिता में सीधे प्रवेश करने या एक स्टार्टअप आरंभ करने में रुचि दिखाने वाले छात्रों को करियर उन्मुखन शिक्षा और कौशल प्रदान करना है। बता दें, स्वरोजगार और उद्यमिता विकास के लिए आवश्यक कौशल प्रशिक्षण के साथ उद्यमशीलता उन्मुखीकरण प्रदान करना है। इस विश्वविद्यालय के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षा और अन्य वितरण मॉड्यूल के माध्यम से पेश किए गए पाठ्यक्रमों के माध्यम से छात्रों को जीवन भर और निरंतर प्रशिक्षण का अवसर प्रदान करना है। योग्यता आधारित कौशल और व्यावसायिक शिक्षा के लिए एक विकल्प आधारित क्रेडिट प्रणाली तैयार करना है। Jharkhand में अगले छह दिनों तक बारिश होगी। मौसम विभाग ने शुक्रवार को यह पूर्वानुमान जारी किया है। Ranchi मौसम विज्ञान केंद्र ने जो पूर्वानुमान जारी किया है, उसमें कहा गया है कि 6 अगस्त से 11 अगस्त तक राज्य में बारिश होगी। इसमें कहा गया है कि 6 अगस्त को राज्य में कई जगहों पर हल्के से मध्य दर्ज की वर्षा की प्रबल संभावना है। इसी तरह 7 अगस्त से 11 अगस्त तक हर दिन बारिश की संभावना जताई गई है। कहा गया है कि 7, 8 और 9 अगस्त को Jharkhand में लगभग सभी स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की प्रबल संभावना है। वहीं 10 और 11 अगस्त को भी हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। महंगाई के खिलाफ कांग्रेस का प्रदर्शन। महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ Jharkhand कांग्रेस ने देशव्यापी आंदोलन के तहत Ranchi में राजभवन के समक्ष प्रदर्शन किया। प्रदेश कांग्रेस कार्यालय से सभी विधायक, मंत्री और कार्यकर्ता जुलूस के रूप में सुभाष चौक, कचहरी चौक होते हुए राजभवन पहुंचे। इसके बाद जाकिर हुसैन पार्क के पास से ये सभी बैरिकेडिंग क्रॉस कर राजभवन के मुख्य प्रवेश द्वार पर पहुंच गए और विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान कई नेताओं को हिरासत में भी लिया गया। मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि मोदी सरकार जनमुद्दों को गौण कर विपक्ष को डराने में लगी है। भाजपा ने पहले युवाओं को बेरोजगार किया, अब महंगाई से थाली से निवाला छीन रही है। आपको बता दें कि हिरासत में लिए गए कांग्रेस नेताओं से मिलने पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय मोरहाबादी फुटबॉल ग्राउंड स्थित कैंपस जेल पहुंचे।
जनजातीय महोत्सव 9-10 अगस्त को सीएम Hemant ने लॉन्च किया लोगो। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आगामी 9 एवं 10 अगस्त 2022 को Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित होने वाले Jharkhand जनजातीय महोत्सव के प्रतीक चिन्ह का अनावरण करते हुए कहा है कि जनजातीय महोत्सव का भव्य आयोजन राज्य के लिए गौरव की बात है। राज्य गठन के बाद पहली बार महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। यह कार्यक्रम राज्यवासियों के लिए गौरव की बात है। इस कार्यक्रम में Jharkhand के अलावा दूसरे राज्य से भी जनजातीय समुदाय के प्रतिनिधि एवं अन्य लोग पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जनजातीय समुदाय के उत्थान के लिए राज्य सरकार निरंतर प्रयासरत है। ऐसे कार्यक्रमों को आने वाले समय में भी हमारी सरकार और मजबूती प्रदान करेगी। Jharkhand विधानसभा सभागार में अनावरण कार्यक्रम में कई मंत्री, विधायक और अधिकारी भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand जनजातीय बहुल राज्य है। यहाँ के जनजातीय समुदाय ने देश ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में अपनी अलग इतिहास और पहचान बनाई है। Jharkhand में सार्वजनिक स्थल पर शराब पीने पर दस हजार का जुर्माना। Jharkhand विधानसभा में गुरुवार को सत्र के समापन के पूर्व Jharkhand उत्पाद संशोधन विधेयक समेत तीन विधेयक ध्वनि मत से पारित हुई। इस विधेयक में दंड और जुर्माना से संबंधित कई बदलाव किए गए हैं। सार्वजनिक स्थल पर शराब पीने वालों से दस हजार रुपये तक का जुर्माना की वसूली हो सकती है। इसके अलावा सजा का भी प्रावधान किया गया है। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग की ओर से संशोधित प्रस्ताव में विभिन्न स्तरों पर गड़बड़ियों के लिए दंड और जुर्माने का प्रावधान किया गया। नए नियमों के अनुसार सड़क पर शराब पीने वालों से जुर्माना तो लिया ही जाएगा, उन्हें तीन साल तक की सजा का भी प्रावधान किया गया है। छत्तीसवें नेशनल गेम्स में Jharkhand के छह बॉक्सर लेंगे हिस्सा। गुजरात में 27 सितंबर से लेकर 10 अक्टूबर तक आयोजित होने वाले छत्तीसवें नेशनल गेम्स में Jharkhand के छह बॉक्सर हिस्सा लेंगे। इनमें तीन पुरुष व तीन महिला बॉक्सर शामिल हैं। Jharkhand टीम का कैंप जल्द ही जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में होगा। गुजरात में आयोजित होने वाले छत्तीसवें नेशनल गेम्स के लिए Jharkhand वुशु टीम का कैंप Ranchi में शुरू हो गया है। कैंप के लिए Jharkhand के विभिन्न जिले से कुल उनतीस खिलाड़ियों को बुलाया गया है। बता दें, गुजरात में 27 सितंबर से लेकर 10 अक्टूबर तक आयोजित होने वाले छत्तीसवें नेशनल गेम्स में Jharkhand के छह बॉक्सर हिस्सा लेंगे। अवैध शराब से मौत पर 10 लाख का मुआवजा। Jharkhand में अवैध नकली या मिलावटी शराब पीने से मौत होने पर कोर्ट के आदेश से दोषी को 10 लाख रुपए तक का मुआवजा पीड़ित परिवार को देना होगा।
अगर दोषी कोर्ट के आदेश के तहत मुआवजे का भुगतान नहीं कर पाता है तो ऐसी स्थिति में कानूनी प्रक्रिया के तहत दोषी के चल अचल संपत्ति से मुआवजे की वसूली की जाएगी। यह प्रावधान Jharkhand उत्पाद संशोधन विधेयक 2022 में किया गया है। विधानसभा से गुरुवार को इसकी मंजूरी मिल गई। विधेयक में कहा गया है कि शराब में कोई हानिकारक दवा आदि मिलाने के कारण अपंगता या गंभीर तौर पर क्षति होने की स्थिति में कोर्ट द्वारा दोषी करार दिए गए व्यक्ति को पाँच लाख रुपए तक का मुआवजा पीड़ित को देना होगा। यदि अवैध शराब के कारण किसी व्यक्ति को कोई क्षति नहीं हुई हो, फिर भी ऐसे मामले में उस शराब व्यवसायी को सात साल तक की सजा और एक लाख रुपए तक के दंड का प्रावधान किया गया है। dumka से जल्द शुरू होगी विमान सेवा। देवघर एयरपोर्ट के बाद अब संताल के दूसरे जिले dumka से भी विमानों की उड़ान शुरू होगी। पिछले दिनों देवघर में पीएम मोदी की घोषणा के बाद dumka से भी हवाई उड़ान शीघ्र शुरू कराने की कवायद तेज हो गई है। संभावना है कि इस साल के अंत तक दुमकावासी कोलकाता और Ranchi का सफर कर पाएंगे। dumka एयरपोर्ट से हवाई सेवा इसी साल के अंत तक शुरू हो जाएगी। इस संबंध में पिछले दिनों सांसद सुनील सोरेन ने नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मुलाकात की। उन्होंने Jharkhand की उप राजधानी dumka में बनकर तैयार हवाई अड्डा को चालू कराने की अपील केंद्रीय मंत्री से की। कहा कि यहाँ एयर ट्रैफिक कंट्रोल और टर्मिनल बिल्डिंग के अलावा सारे इंफ्रास्ट्रक्चर बनकर तैयार हैं, सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन का काम कुछ अधूरा है। हेमंत सोरेन को सत्ता में बने रहने का अधिकार नहीं, रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा है कि मैंने छह महीना पहले ही कहा था कि पत्थर का चिप्स बांग्लादेश जा रहा है और करीब सौ करोड़ का घोटाला है, जो आज सही साबित हो रहा है। उन्होंने कहा कि परिवारवाद के साथ साथ लूट की संस्कृति नहीं चलेगी। मुख्यमंत्री का प्रतिनिधि जो आज जेल में है, उन्हें भी पद से हटाया नहीं गया। आखिर किस बात का डर है, यह सभी को पता है। कैश कांड की जांच कराएगी Jharkhand कांग्रेस पार्टी। प्रदेश कांग्रेस कमेटी विधायक कैश कांड की जांच खुद कराएगी। इसे लेकर कमेटी का गठन होगा। यह निर्णय गुरुवार को कांग्रेस विधायक दल की बैठक में लिया गया।